हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, जब भी हम स्विच और सॉकेट की बात करते हैं तो देखिए अगर हम ऐसा बॉक्स लेके आएँ मार्केट से तो देखिए ये आपको हो सकता है कि 120 160 रुपीज़ में पड़े, लेकिन अगर आप इसमें कनेक्शन करवा के लाएंगे तो वो आपको लगभग दो सौ रुपये के आसपास का पड़ेगा। तो यानी चालीस पचास रुपये केवल छोटे से कनेक्शन के वो लेता है। तो आज मैं आपको सिखाऊंगा यहाँ पर कि कैसे अगर ये 2 सॉकेट 2 स्विच का आपके पास एक बोर्ड है तो इसमें कनेक्शन कैसे करना है। देखिए अगर एक है तो भी कर सकते हैं, तीन है तो भी कर सकते हैं, कॉन्सेप्ट एक ही है। तो मैं आपको आज बताऊंगा कि अगर आपके पास दो स्विच और दो सॉकेट वाला बोर्ड है तो उसके कनेक्शन कैसे करें। तो देखिए आपको सिंपल इसमें वायर होंगे, इसमें नट बोल्ट जो होंगे वो आपके स्क्रूज होंगे, इनको आपको खोलना है। तो आपको ये ऊपर से इस टाइप से बिल्कुल दिखेगा ये। अब इसमें कनेक्शन कैसे देना, देखिए यहाँ पर अगर आप थोड़े बारीकी से देखेंगे तो आपको लिखा दिखेगा यहाँ पे कि ये एल लिखा हुआ है, यहाँ पे दिखेगा आपकी आपको ये एन लिखा हुआ है, और ये जो नॉर्मल कनेक्शन है इसके ऊपर एक अर्थिंग का यहाँ पर निशान होगा। तो अगर आप तीन कनेक्शन, तीन वायर यूज़ करना चाहते हैं तो तीनों यूज़ करें, अगर आप केवल दो वायर कनेक्शन यूज़ करना चाहते हैं लाइव और न्यूट्रल, तो यहाँ पर आप दो ही यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए मैं आपको बताऊंगा अभी कि कनेक्शन कैसे करें। तो देखिए अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। चलिए अब हम देखते हैं क्या करना है हमें। देखिए हमारे पास जो सप्लाई होती है तो घर में देखिए दो वायर नॉर्मली आए होते हैं एम एस के थ्रू या जिस भी सिस्टम आपके पास है। तो देखिए आपने मान लिया कि एक वायर आपके पास ये आया है और एक वायर आपके पास ये आया है घर पे, ये नॉर्मली दो वायर आपके पास में आए हुए हैं। अब इनको कनेक्शन कैसे देना है, देखिए मैं जो मान रहा हूँ यहाँ पर ये जो ब्लू वायर मेरे पास है, मैं इसको मान रहा हूँ कि ये मेरे पास फेज़ वायर है या जिसको कहें गर्म वायर है। तो इसको कनेक्शन कैसे देना है, तो देखिए यहाँ पर ये दो सॉकेट्स हैं, एक सॉकेट दूसरा सॉकेट, और यहाँ पर दो स्विच हैं, एक स्विच दो स्विच। तो देखिए स्विच के जो नीचे वाले पॉइंट्स हैं आप देखेंगे यहाँ पर ये जो नीचे वाले पॉइंट्स हैं, इस कंडीशन में अगर देखें तो ये आपका स्विच यहाँ पर ऑफ है। तो ऑफ स्विच के वाले यानी नीचे वाली पोजीशन में जो है इन दोनों को यहाँ पे आपको सप्लाई ये देनी है, ये वायर देना है। एक सिंपल वायर यहाँ पे आप डाल पाएंगे। यहाँ मैं आपको दिखा रहा हूँ कि मैंने आपको ये वायर यहाँ पे डाल दिया। दोनों में कॉमन करके डाल सकते हैं, सिंगल सिंगल करके भी आप इसको डाल सकते हैं। तो देखिए मैंने आपको यहाँ पे ये कनेक्शन दे दिया है। इसके बाद में आपको इसका क्या करना है, अब आप क्या करते हैं, अब आपको जब सप्लाई चाहिए थी होती है तो आप यहाँ से ये स्विच को ऑन करते हैं, ये स्विच ऑन करते हैं। जब ऑन करते हैं तो देखिए ये सप्लाई जो है, ये सप्लाई यहाँ से यहाँ पहुँच जाती है। अब इसके लिए सप्लाई यहाँ से कहाँ जाएगी, ये जाएगी यहाँ के सॉकेट में। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम यहाँ से और इसमें जो एल लिखा हुआ है यहाँ पर देखेंगे जो एल लिखा हुआ है, क्योंकि हम ये लाइव वायर लेके चल रहे हैं तो ये लाइव वायर है और लाइव वायर में ही स्विच लगता है।
तो देखिए अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि यहाँ पे एक सप्लाई जो फेज़ वायर है यहाँ से कनेक्ट करके इसके एल जहाँ पे लिखा हुआ है लाइव में देंगे और एक सप्लाई यहाँ से इसके लाइव में देंगे। तो देखिए ये दोनों हमें अब कनेक्ट करना है। तो मान लिया कि मैं इसको कनेक्ट कर देता हूँ पहले यहाँ से, और इसको ये जो आपका एल लिखा हुआ है इसके अंदर यहाँ पे मैं इसको फिक्स कर देता हूँ। फिलहाल अभी हम हैंड टू हैंड भी इनको टाइट कर सकते हैं और चाहें तो बाद में भी इसको ड्राइवर से टाइट कर सकते हैं। ये कनेक्ट हो गया। अब दूसरा जो वायर है, जैसे मैंने आपको बताया था कि देखिए यहाँ पे आएगा एक वायर और इसके थ्रू जो इसमें लाइव लिखा हुआ है, यहाँ पे इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना है कि कभी-कभी ये धोखा हो सकता है कि पास में जैसे यहाँ पे ये किया तो आप इसको इससे कनेक्ट करते हैं, लेकिन इसी चीज़ के लिए स्पेशल ध्यान रखना है कि जहाँ पे एल लिखा है यहाँ पे थोड़ी सी आपको सावधानी बरतनी पड़ेगी। तो देखिए ये जो मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ, तो जो हमारा लाइव वायर है उसका कनेक्शन स्विच और सॉकेट में कंप्लीट हो चुका है। अब हम बात करेंगे न्यूट्रल वायर के लिए। तो देखिए आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि यहाँ पे एन लिखा हुआ है और यहाँ पे एन लिखा हुआ है। पहले इन दोनों को आप क्या करना है, कॉमन कर देना है। तो देखिए मैं आपके सामने एक वायर लेके आया हूँ, मैंने ऑलरेडी पहले ही काट रखा है ताकि बाद में समय बर्बाद ना हो। तो देखिए एक कनेक्शन आपको यहाँ पे देना है और एक कनेक्शन इधर एल में देना है। तो जैसे ही आप इन दोनों कनेक्शन को दोगे तो आपका लाइव जो सॉकेट है यहाँ तक कंप्लीट होने में बस एक स्टेप बाकी रह गया। वो स्टेप क्या है, देखिए ये सप्लाई आपके घर में जाएगी, बट जो दूसरा वायर है वो अभी हमारे पास जो यहाँ से घर से जाएगा सप्लाई आएगी वो वो आपके पास यहाँ पे अवेलेबल अभी नहीं है। तो उसको आपको यहाँ पे या यहाँ पे किसी में भी दे सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। लेकिन जब हम यहाँ से निकाल रहे हैं पास में से तो इसके साथ में ही मैं यहाँ पे इसको दे देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैं इसको साथ में ही इसको डाल दिया। तो ये जो आप देख पा रहे हैं पूरा का पूरा wiringdiagram आपका कंप्लीट हो जाता है फेज़ और न्यूट्रल के लिए। इन केस अगर आप चाहते हैं कि भाई हमें तो हमारे यहाँ पे तीन वायर आ रखे हैं, अर्थिंग वाला वायर भी है, तो देखिए उसके लिए क्या करना है आपको, सेम ऐसा एक वायर लीजिए, यहाँ पे अर्थिंग लिखा वाला कनेक्शन लिखा हुआ है, इसके साथ में इसको अर्थिंग, यहाँ पे अर्थिंग कॉमन कर दीजिए। और अगर आपके पास तीसरा वायर घर में अवेलेबल है तो आप एक अलग से वायर जो है तीसरा अर्थिंग के लिए ये ले सकते हैं। और आप यहाँ पे भी या दूसरी तरफ में भी जहाँ भी आप चाहें अर्थिंग वाले पोर्शन में यहाँ पे या यहाँ पे इसको कनेक्ट कर सकते हैं। तो देखिए जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ कि मैं आपको अभी इसको यहाँ पे कनेक्ट कर दे रहा हूँ। तो देखिए मेरे पास यहाँ पे तीनों वायर अगर आप देखें तो आपके सामने निकल के आ चुके हैं। मैंने ये न्यूट्रल माना है, ये फेज़ माना है और ये जो है हमने यहाँ पर अर्थिंग माना है। अगर मैं अब इसको टाइट कर देता हूँ तो देखिए आपका पूरा का पूरा टू स्विच वाला जो और 2 Socket वाला wiringdiagram है और जो आपका बोर्ड है वो पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। अब आपको विशेष ध्यान रखना है कि जब आप ये लें तो इन सबको अच्छे से टाइट कर लें, क्योंकि अगर टाइट नहीं करेंगे तो स्पार्क हो जाएगा और ये कनेक्शन कहीं भी आपस में टच कर सकते हैं। तो बेस्ट है कि आप इनको स्टार्टिंग में टाइट करते चलें। एक साथ भी टाइट कर सकते हैं या लास्ट में भी सबको कंबाइंडली टाइट कर सकते हैं, बट ध्यान रखें कि विशेष आपको कि कुछ भी ये कहीं पे नहीं छोड़ना है लूज़। तो देखिए मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ, ये ये पूरे की पूरी वायरिंग मैं कंप्लीट कर चुका हूँ और अब मैं इनको टाइट करने जा रहा हूँ। जो अर्थिंग है वो भी मैं टाइट कर रहा हूँ क्योंकि मैंने अर्थिंग का कनेक्शन भी यहाँ पर दे दिया है। तो अर्थिंग का कनेक्शन आप अगर स्पेशल इक्विपमेंट यूज़ कर रहे हैं तो ठीक है, अगर नहीं भी लगाना चाहते हैं तो कोई इसका स्पेशल पर्पज़ नहीं बनता है, क्योंकि फाइव एम से अगर फिफ्टीन एम से आपके पास कोई ऐसे सिस्टम यूज़ कर रहे हैं जहाँ पे अर्थिंग की रिक्वायरमेंट होती है तो देखिए वहाँ पे आप ये तीनों वायर को यूज़ करना चाहिए। अगर आपके जो आपने देखा है एमसीबी बॉक्स घर में लगा हुआ है, जो भी सप्लाई अवेलेबल है, अगर आप देखते हैं कि वहाँ पे अर्थिंग का कनेक्शन है तो आपको ये तीनों के तीनों वायर कनेक्ट करने चाहिए। इसी वजह से मैंने आप देखेंगे कि ये अर्थिंग वायर यहाँ पे कनेक्शन करके दिखाया है ताकि किसी भी तरह की समस्या आपको नहीं हो। देखिए अर्थिंग का एक अपना अलग रो-, रोल है। अर्थिंग मैन और मशीन दोनों के लिए एक सेफ्टी प्रोटेक्शन के रूप में काम करती है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि कोई भी कनेक्शन यहाँ पर लूज़ नहीं रहना चाहिए। अगर लूज़ रहता है तो देखिए फिर आपको परेशानी बाद में इससे होने वाली है। तो मैं अभी आपके सामने ये सारे कनेक्शन टाइट कर देता हूँ। अभी मैंने ये सारे कनेक्शन लगभग टाइट कर दिए हैं। अब ये टाइट करने के बाद में आपका जो स्विच बोर्ड है पूरी तरह से तैयार हो चुका है। अब आप इसको यहाँ पे बंद कर सकते हैं, जैसे भी बंद करेंगे, नहीं तो यहाँ पे आप थोड़ा कट लगा के भी इस वायर को बाहर निकाल सकते हैं। तो देखिए ये आपका स्विच बोर्ड पूरी तरह से तैयार हो चुका है। अब आपको जब देखेंगे तो बाहर की तरफ में ये आपको इस टाइप से आता हुआ नजर आएगा। ये आपके दीवार पे लगेगा तो ऐसे लगेगा। अब आपके सामने जो वायर्स हैं, देखिए ये फेज़ है, तो जो आपके घर में फेज़ वायर आया हुआ है, यानी अगर रेड कलर का है तो आप देखेंगे कि ये वाला कनेक्ट, वायर कनेक्ट करना है रेड कलर में, और अगर ये न्यूट्रल माना है हमने तो जो ब्लैक है उसमें ये कनेक्ट करना है, और जो अर्थिंग वाला हो सकता है ग्रीन कलर का हो तो उसमें आपको ये कनेक्ट करना है। तो देखिए ये था टू स्विच टू सॉकेट का wiringdiagram जो मैंने पूरी तरह से आपको करके दिखाया है। फिर भी अगर किसी को कोई समस्या आती है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकता है। चलिए फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।